नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवाल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काजून लरायन आज हम दिल्ली की सडकों पर उठ रहे हैं ग्राउंड जीरो के हाला जानने के लिए आज हम मौझूद हैं दिल्ली के सरीता विहार इलाके में यहां से जानेंगे कि आखिर दिल्ली पुलिस की तैयारिया कैसी है क्योंकि कर्फ्यू का आज दूसरा दिन है और उसे कुशी देर बाद हम आपको डीसीपी से भी मिलवाएंगे जो साउथ इस डिस्टी के डीसीपी हैं उनसे मुलाकात करेंगे और जानेंगे कि उनकी टीम ने कैसी तैयारी कर रखी है कोरोना से रोक्थाम को लेकर सुरक्षा को लेकर लोगों को जागरुक करने को लेकर तो चलिए आपको दिखाते हैं अब बने में न्यूजवर इंडिया के साथ इससे पहले मैंने आपको बताया था कि हमारे साथ मौजूद रहेंगे साउथ इस डिस्टी के डीसीपी आरपी मीना जी तो आईए उनसे मुलाकात करते हैं आज हम पहुँचे हैं सरिता विहार और यहां हमारे साथ मौजूद हैं साउथ इस डिस्टी के डीसीपी आरपी मीना जी आरपी मीना जी न्यूजवर इंडिया में आपका बहुत स्वागत है सबसे पहले जानूंगी कि नाइट कर्फी का आज दूसरा दिन है आपकी टीम की क्या तयारी है सबसे पहले तो थैंक्यू आपको यह कवर करने के लिए क्योंकि जैसा हमने कल देखा कल पहला दिन था हमने कल भी तियारी की थी और कुछ कमिया जो हमें कल नजर आई वो आज हमने दुरुस्त की है क्योंकि कल दस बजे के आसपास अरेंजमेंट शुरू हुआ था तो ठीक करते करते जो है वो 15-20 मिट लग गए थे बट आज हमने 9-7-9 से हमारा अरेंजमेंट लगा दिया हर थाना में मिनियाओ हमने 3 पिकेट लगाई है उसमें से एक स्ट्रॉंग पिकेट है जिसमें PCR और ट्रेफिक भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि साथ में रहे और अल्रेडी जो है वो 9-7-9 से मार्केट हमने बंद करा दिये थे आद दिन बर लोगों में अवेरनेस कैंपेट भी कराई हमने काफी अनौंसमेंट कराए थे जो हमारे RWA और बाकी लोगों से संपर्क किया उनको भी समझाए कि इलाके में नहीं निकलना है दस बजे के बाद में तो हमने पूरी कोशिश की दिन बर की रात दस बजे से लोग जो है वो समझ जाएं और हम लोग एंशोर कर रहे हैं कि वही लोगों की मुवमेंट हो जिनको अलाउड है बाकी कोई मुवमेंट ना हो ताकि यह जो पेंडमिक है यह बिमारी है यह फैले नहीं ku مس millionaire चिया आज आज किया तयारी है कौन कौन से लाकों में आप जाने वाले क्योंकि आपकी तयारी हो normal आवाज आही नहीं है और जिनको loud है मैं बार-बार कह रहा हूं कि जिनको loud है only वही लोग अभी इलाके में आ रहे हैं. Already checking शुरू हो चुकी है तो अभी इलाके में सभी लोग हैं हमारे सब से रिपोर्ड भी मैंने ली है तो अभी कोई movement नहीं है, only वही गाडिया जिनको loud है, वो जा रही है, उनको हम check कर रहे हैं, और क्योंकि multiple levels मिलेंगे, अगर कोई भी हमारे जिले से को cross करना चाता है, तो उसको बहुत सारी pickets मिलेंगी, जैसा आप देख सकते कि पीछे मत्रा road है, यह एक important road है, यह in fact life line है, यह से आगे जो है वो डेली और फरीदाबाद की connectivity है, तो यहां भी movement जो हो बिल्कुल ना के बराबर है अभी, और थोड़ी दिर में आप देखेंगे कि जिसे ट्रक और इन सबकी movement हो रही है, तो वही essential movement है, उसके लावा काफी आज जो है वो अच्छी तरीके से कर्फ्यू लोग में ये अफवा है या हम ये कहें कि मित है कि lockdown लगने वाला है दिले में, ऐसी स्तिती से निपटने के लिए आपकी टीम की कितनी तयारी है और किस तरह से आप लोगों को जागरू कर रहे हैं कि lockdown जैसे अभी कोई हालात नहीं है, अभी सिर्फ night curfew है, देखिए lockdown लेगा, ये policy decision है, जो काफी सारी चीज़े analyze करने के बाद में उपर level पे लिया जाता है, जहां तक implementation की बात है, मैं आपको बता दूँ कि हम ये corona के इस तरह की तीन phases से already गुजर चुके हैं, जब हमने cases की peak देखी थी, डेली पुलिस ने तब भी बहुत अच्छा काम किया था और अब भी हम पूरा तयार हैं, किसी भी तरह की अगर situation आती है, तो हम उससे जूजने के लिए, उससे पार पाने के लिए, उसको पार करने के लिए और लोगों को सेफ रखने के लिए बिल्कुल तयार है। आप हासिल कर सकते हैं, एक DM आफिस से आप ले सकते हैं, एक DCP आफिस से ले सकते हैं, आज की संक्या वैसे बहुत कम थी, जो हमारे यहां पे करीब अठारा पास के आसपास लोगों ने अपलाई किये थे, उनमें से साथ पास हमने जारी किये हैं, और कल से जो है वो E-Pास के करेंगे और करेंगे, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बात करने के लिए, तो ये थे हमारे साथ साथ इस डिस्टिक के DCP आरपी मिना जी जिन्हों ने बहुत अच्छे से हमें समझाए कि इनकी टीम की क्या तैयारी है, अब ये निकलने वाले हैं, ग्राउंड जीरो प तो दिली पुलिस का काफिला रवाना हो चुका है, दिली के लोगों को समझाने के लिए और कर्फ्यू की यार दिलाने के लिए जो भी बेवजा बहार निकला है, आप देख सकते हैं कि अनाउंस्मेंट लगातार किया जा रहा है और अपसे नहीं पिछले एक घंटे से अना तो अभी आपको लेकर चल रहे हैं सरीता विहार के कुछ इलाकों में जाहां आप देखेंगे और मार्केट का हाल भी जानेंगे कि मार्केट में दुकाने बंद हुई है या भी कुछ ऐसे साबधान लोग नहीं है जो लापरवाई दिखा रहे हैं तो दिली पुलिस लगात से माने अप पीछे भी देख सकते हैं कि पुलिस पीछे भी है और आगे भी लगातार अनौंस्पेंट हो रहा है अप इससे अंदाज लगाईए कि दिली पुलिस आपके लिए मैनत कर रही है क्योंकि दिली में लगातार कोरोना की जो आंकड़े हैं वो बढ़ते हुए नज खाते रहेंगे तो देखा आपने किस तरह से दिली पुलिस ने पूरे इलाके का मौइना किया है और देखा है कि कहीं कोई दुकाने तो नहीं कुली है कोई बेवजा तो बहार नहीं है हाला कि अमूमन आपने देखा है कि दिली की सड़कों पर बहुत जादा भीड़ होती है लेकिन अब जो है वो सन्नाटा उड़ता हुआ नजर आ रहा है और यह देखे आप लगातार हमारा कैमरा मेरी कैमरा परसन आपको दिखा रहे है कि पेट्रोलिंग की जा रही है पेट तरह से वक्त समय हो रहा है रात के ग्यारा बच चुके हैं और कर्फ्यू का असर साफतोर पर दिखाई दे रहा है यह इसलिए है ताकि आप लोग सुरक्षित रहें अपने घरों में रहें और जो माहमारी लगातार बढ़ रही है देश में बढ़ रही है और दिली में भी और हम भी आप लोगों से अपील कर रहें कि सुरक्षित रही है अपने घरों में रही है बेवज़ा सड़कों पर बार निकले हां जो आगर जरूरी काम के लिए आप जा रहे हैं तो आराम से निकल सकते हैं लगातार आपको तस्वीरे दिखाते रहेंगे आगे भी तो आप बने रही हैं हमारे साथ क्योंकि आज हम दिल्ली नाइट कर्फियों के हाल जानने क्ले निकले में और हालात लगातार आपको दिखा रही हैं तो सहीता विहार के बाद दिल्ली पुलिस का जो काफिला है वो कालंदी कुझ की तरह बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जी हां कालंदी कुझ जोकी दिल्ली और यूपी का बॉर्डर है तो ऐसे में दिल्ली पुलिस यहां भी लगातार पैट्रोलिंग कर रही है कि कहीं कोई पर दुकाने खुली है या नहीं कोशिच के जा रही है और जो लोग अभी भी दुकान क्खोले हूए हूँ अनकी दुकाने बंद की जा रही है लगातार आप देख रहे हैं कि हम एक एक तस्वीर आपको दिखा रहे हैं लाइफ पेट्रोलिंग की और 11 बच कर 15 मिलेट का समय हो चुका है और यहां बारिकेटिंग की हुई है दिल्ली पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया तो इसी वज़े से दिल्ली पुलिस दिल की पुलिस हो गई थी आगे आएंगे मैं अपनी कैमरा परसन से कहूंगी कि देख परहां से यहां पर पूरी बैरिकेटिंग की है और बैरिकेटिंग करके वहनों की चेकिंग की जा रही है यहां पर दिल्ली पुलिस का पुरा दस्ता अगर हम कहें तो मौझूद है और क्योंकि इसके बाद अगर हम आगे जाएंगे तो कालंदी कुन जा जाएगा और कालंदी कुन जो की बॉर्डर है दिली और यूपी का तो ऐसे में जरूरी है कि यही पर चेकिंग हो जाए बहुत सारे वाहन हैं बहुत सारी क्याब्स हैं गाड़िया हैं ओटो हैं जिनकी चेकिंग की जा रही है यहाँ पर सरीत विहार की सच्चों हैं वो भी मौकी पर मौझूद है आप देख सकते हैं लगातार न्यूजवल इंडिया जो है आगे भी एक एक तस्वीर आपको दिख सब्सक्राइब देख सकते हैं ऐसी ही वेरिकेटिंग हमें 2020 में देखी थी और जिस तरह से दिली पुलिस ने को लेकर काम किया था तो दिली दिल की पुलिस हो गई थी चप्पे चप्पे पर चेकिंग हो गई है और देखिए यह आप देख सकते हैं कि जो कैब है जो है उनसे पूछा जा रहा है इनसे जाने की कोशिश करेंगे कि यहां पर क्यों रोका गया है देखे नाइट कर्फ्य हो कल से शुरू हो चुका है आप लोगों को यह क्यों कि रॉका गया दिली पुरिसके दरब से दरसल उनकी रैगुलर चेकिंग है तो अपनी चेकिंग कर रहें और मैं दरसल क्या है फरीदाबाद से मेरे जा रहा हूं तो उसलिए उनका रूटीन चेक अप है कि गाड़ी में मेरे साथ एक अदर पर से उसने भी मांक्स पहना हुआ या नहीं पहना हुआ तो बस इस हसाब से चेक कर रहे हैं आप यह पास बहुत ज़रूरी है पास के आप क्या कहेंगे मैं देखिए यह देखिए पैंडेमिक है बात देली पुलिस के निया बात हर स्टेट की पुलिस कि अब लोग अपना काम बैतर तरीके से कर रहे हैं तो देखा आपने यहां पर लोगों को परिशानी तो यह कुछ लोग ऐसे हैं जिनने नहीं पता है कि ई आपको जाना है कहीं तो यह पास बहुत जरूरी है और यह देखिए एक गाड़ी की चेकिंग यहां पर दिल्ली पुलिस कर रही है इसलिए क्योंकि कोरोना के हालात जो है अब बेकाबू होते वे नजर आ रहे हैं कोरोना अपने चरम पर हैं और इसी रोक्ताम के लिए दिल में हम कोसिश कर रहे हैं लोगों समझाने की अनाउंस करके भी पैट्रोलींग करके भी विज्सक्तव अपने लगातार तो की जा रही है पेट्रोलिंग के साथ-साथ यहां पर जो वहां ने उनकी चैकिंग भी की जा रही है हालात 2020 जैसे लग रहे हैं लेकिन अगर आपको 2020 जैसे हालात नहीं चाहिए तो प्लीज न्यूजवल इंडिया आपस अपील कर रहा है दिल्ली पुलिस आपसे अपील कर रहे कि लिए तो आपने जसॉला विहार की तस्वीरे देखिए आपको दिखाएंगे आगे की तस्वीरे आगे तश्वीरे आगे कहां कहां नियूज वाले आपको लेकर जाएगा तो चलिए मेरे साथ तो अब हम मौझूद हैं जसोला गाओं में देखिए ये थुड़ा सा लोकल एरिया है और यहां पर बाहर पट्रियों पर बाजार लगते हैं पट्री बाजार लगता है लेकिन अब वो दुकाने जो हैं चोटी चोटी वो भी आपको नहीं दिखाई देंगी हाला कि वक्त भी नहीं है ये लेकिन हाँ थोड़ी से चहल पहल जरूर रहती है कुछ लोग बाहर रहते हैं लेकिन अब भी आपको एक भी व्यक्ति जो हो बाहर नहीं दिखाई देगा दिल्ली पुलिस लगातार पेट्रोलिंग कर रही है और जरूरी भी है पेट्रोलिंग करना अपनी पान बक से पहले ताकि ग्रहाग भी उसको भी किसी तरह की कोई तकलीफ ना हो और आपको भी कोई तकलीफ ना हो देखिए पिछले साल हमने देखा था कि पैंडेमिकी स्थिती थी बहुत जादा और लगातार जो है वो करोना की मामले बढ़ रहे थे इस बार भी मार्च में नाइट करफ्यू का पालन करें बहुत अगर आप जा रहे हैं बहार निकल रहे हैं तो मास्क लगाईए, नाइट कर्फी में तो मत निकल लिए, क्योंकि आप लोगों के लिए यह है, आप यह मैं सोचिए कि आपके लिए टॉचर है, कर्फी एक टॉचर है, इसको टॉचर मत लीजिए, समझे कि ऐसी स्तिती क्यों आई है, क्योंकि हम जैसे लोगों ने ऐसे हाल क्षित पैदा किये नाइट करफी जैसे हालात आ गए हमें साफधान रहने की जरूत है सुरक्षित रहने की जरूत है क्योंकि यह सबी जो स्तिती है यह हम लोगों ने पैदा किया अगर हम लोग एक साल भी साफधानी बरत तो शाइद ऐसी इसी दूबारा नहीं आते लगाता जैसे हालात ना आएं क्योंकि लॉक्डाउन अगर लगता है दिल्ली में तो हालात बहुत जादा खराब हो जाएंगे आपके लिए हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी दिल्ली पुलिस लगातार आप लोगों की दोस्त मनी हुई है और पिछले साल हम ने देखा था कि दिल्ली पुलिस ने भुमी का कोरोना में इतने अच्छी नी भाई की दिल की पुलिस उसे कहा जाने लगा तो आप सभी लोगों से अपील है कि दिल्ली पुलिस की बात मानिये और कर्फ्यू के टाइम पर घरों में रहे बाकि आपको दिन का समय मिल रहा है आप जाईए और भारत को फिर से जिताना है तो देखा आपने दिल्ली की सड़कों का हाल नाइट कर्फ्यू के दूसरे दिन जिहां 2021 में दिल्ली में नाइट कर्फ्यू लगा है आज दूसरा दिन है सरीत अव्यार के सच्छों के साथ और उनकी पूरी टीम के साथ हमने दिल्ली के कहीं तुकाने खुली है उनको बंद करवाये गया है साथी साथ उन्हें चेताबने दी गई है कि कर्फ्यू के टाइम से पहले ही वो दुकाने बंद कर दे ताकि उनको और रहाकों को तकलीफ ना हो ऐसे ही न्यूजवल इंडिया लगातार कवर करता रहेगा ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट लगातार दिखाता रहे है आज के लिए इतना ही आप बने रहे हैं न्यूजवल इंडिया के साथ